तो हेलो एवेरिवन हमरी चैनल में आपका हादी स्वागत है अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइबर नहीं किया है तो सब्सक्राइबर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए तो चलो कहानी आज स्टार्ट करते हैं कहानी है बेताल विक्रम की बेताल पंचीसी विक्रम और बेताल बहुती पुनारी बात है दारा नगरी में गंद वर्षन नाम का एक राजा राज करते थे उसके चार रानी थी लगे रानियों थी चार रानियों थी पर उनके छो लड़के थे जो और सबके सब बड़े ही चतुर और बलवान थे संसेयोग से एक दिन राजा की मुत्यों हो गई और उनकी जगह उनका बड़ा बेटा संख गंदी पर बेठा उसने खुद दिन राज किया लेकिन सोटे भाई विक्रम ने उसे मार डाला उसको और स्वयम राजा बन बेठा और खुद राजा बन गया मार के उसका राज दिनों दिन बढ़ता गया और वहां सारे जम्बु दिप का राजा बन बेठा एक दिन उसके मन में आया कि उसे घूम कर सेर करनी चाहिए लेकर घूमना चाहिए और जिन देशों के नाम उसने सुने है उन्हें देखना चाहिए सो वही गदीप अपने सोटे भाई भत्रु हरी को सौपकर योगी बन कर राज से निकल पड़ा उसके बाद उस नगर में एक ब्रह्मान तपश्या करता था एक दिन दिवता ने पसंद होकर उसे एक फल दिया और कहा कि उसे जो भी खाएगा वहां अमर हो जाएगा ब्रह्मान ने वे फल लाकर अपनी पत्ति को दिया और दिवता की बाद भी बता दी ब्रह्मान ने बोली हम अमर होकर क्या करेंगे हम में सा भिक मागते रहेंगे इससे तो मरना ही अच्छा है तुम इस फल को ले जाकर राजा को दे आओ और बदले में कुछ धन ले आओ तो नमस्कार दोस्तो इसे के साथ यह कहानी पार्ट वन यहां खतम होता है कि दूसरे पार्ट में हम मिलेंगे तो पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद इसी तरह हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए इसी तरह ए पार्ट दूसरा पार्ट लेके आएंगे तो थेंकी वेरे मच पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद